लो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों कैसे हो आप सब लोग बायो टेकनोलोजी के कुछ कॉंसेप्ट जो है पिछली वीडियो में क्लेर आउट करने की कोशिश करी थी और अगर पिछली वीडियो से आप सेटिसफाइड हैं और आप इस वीडियो पर आ चुके हैं तो आप और ब्रेंज ओपन पॉर आल सोर्ट ऑफ इमेजिनेशन को बहुत जादा यूज करते हैं और हम शुरू कर रहे हैं आज पर्टिकुलरली क्लोनिक वेक्टर के बारे में तो चले शुरू करते हैं पटावट से आपका थाइम ना बरबाद करते हुए सबसे पहले हैं इंडेक से काम करता है पैलेंड्रॉमिक साइट्स क्या होती है और वो सब वीडियो चीजें हम पिछले में पढ़ चुके हैं तो अभी आपके पास आता है वेक्टर और वेक्टर आपके पास एक ही दिया हुआ है PBR 322 बट इसके अलावा एक बहुत छोटी सी लाइन दी हुई है जि जो question no.9 है वो है enzyme based screening process तो उसमें वो सब चीज आएंगी बट उससे पहले restriction enzyme जब हमने पढ़े दे तो उनकी क्या no man culture उनका कैसा होता है काफी funny funny से name है ECO R1 सबसे पहले ECO R1 का ही हम देख ले थे क्योंकि हमने इसका अभी action पढ़ा था तो ECO R1 में यह इसका पूरा नाम है ECO R1 13 इसको हम देखते हैं ECO R1 क्यों तो सबसे पहले तो हम breakdown कर लेते हैं ECO R1 को बिल्कुल first letter जो है वो अलग रहता है then उसके बाद CO यह अलग आता है जो capital letter होता है R वो अलग आएगा और उसके बाद जो भी numerals होते हैं वो उसमें अलग आते हैं ECO R1 में आपके पास यह चार चीज़े हैं किसी भी वेक्टर के किसी भी restriction in the nucleus के बारे में आप देखकर इसे बहुत अच्छे से अंदाजा लगा सकते हैं कि यह किस origin का है जो भी लोग इस पर काम कर रहे थे उन्होंने क्या-क्या चीज़ें इसके लिए annotate की हुई थी तो सबसे पहले देखेंगे E E या first letter this is always for the genus genus of the organism जिससे यह isolate किया गया था उसके बाद होता है अगले दो letters पहला एक letter होता है genus का अगले जो दो letters है that are always responsible for species strain क्या होती है जैसे breed होती है dogs की लगाओ या buffalo में या cows में या किजी में तो breed जो होती है न वही चीज सेम एक ही species के और गयाने समय पर कुछ कुछ genetic differences की वजए से वह strain में convert हो जाते है तो वह उसे bacteria वही breeds जो होती है उसे bacterial microbes और plants के cases में बहुला जाता है strain और बिल्कुल last आपके पास जो है यह होता है sequence of isolation sequence of isolation तो अगर E को R1 की ही बात करेंगे तो E जो है that is for ascretia species क्या होती है इसकी coli अब आप लोगों को clear हो गया होगा that E and CO is taken from genus and species then we have strain strain is R strain as usual it is strain and then sequence of isolation अगर इसका पूरा नाम देखते हैं तो हमारे पास जो strain थी वो थी ry और इसे 13 नंबर पर क्या है isolator किया गया था तो that's how these restriction endonucleases are nomenclature इनका nomenclature क्या इसी तरीके का होता है अब आपके पास यहाँ इस vector के अंदर एक दो यह diagram जो है ना सबसे पहले तो NCR team दिया गए ठीक है तो ऐसा कोई scene नहीं है जाके आप उदर से चेक आउट कर सकते हैं यह सब चीज़ें उसके अंदर रहेंगी और हम सिर्फ और सिरफ अभी फिलहाल के लिए इसके उपर जितनी भी restriction enzyme की recognition site present है ठीक है recognition site के बारे पिछली बार मैंने बताया था क्या होती है recognition sites are the specific set of nucleotides जो किसी भी restriction endonuclease को एक place प्रवाइड करती है location देती है कि हमें यहां से काटना शुरू करना है और यह location जो है इस vector पे present है वैसे तो होती है 40 but आपके लिए जो important है वो है तिरफ 8 ठीक है इसमें दी गई है अब इनको कैसे यूज किया जाएगा इसका फायदा क्या है वह अभी अभी जस्ट पढ़ लेते हैं अभी है टीक है फिर से इसी तरीके से इसको अगर अलग-अलग से लिखेंगे सबसे पहले आएगा भी फिर उसके बाद आता है अगले दो आपको चाहे कितना भी अजीव लग रहा हो आप हमेशा इसको इसी तरीके से लिखेंगे और फिर उसके बाद nomenclature करना इसका बहुत आसान ह हो जाएगा ठीक है अगर यह तीन वर्ट्स भी है अगर यह तीन लेटर्स भी है तो भी आप इसको इसी तरीके से लिखेंगे ठीक है सबसे पहले इसको लिखो इस तरीके से जो भी होता है जीनस इस केस में यह होता है बैसिलस AM is amylo liquefacients बहुत बड़ी सारी एक species का नाम है bacillus amylo liquefacients H strain और H strain का first isolate था तो यह जो BAM H1 है यह restriction endonuclease कहां से निकाल लगया है यह bacillus amylo liquefacients एक bacteria है उसकी H strain का first isolate है क्या BAM H1 इसी तरीके से हिंड 3 की बात करें तो हिंड 3 का पूरा नाम होता है hemophilus influenzae अगर मैं लिखने लगो हो तो काफी जादा वो हो जाएगा मतलब बहुत लंबी हो जाएगी वीडियो आप लोग सुन लो और साथ की साथ इसको लिखते चले जाओ हिंड 3 क्या है hemophilus influenzae D strain first isolate third isolate हिंड 3 क्लावन is Closteridium latum it is Closteridium latum और बात में दिया हुआ है 1 so it is first isolate there is no strain included then we have PVU 1 this is Proteus vulgaris first isolate Proteus vulgaris PST this is Providentia stuartii first isolate and then we have यहाँ पर एक है PVU second so this is again this is Proteus vulgaris second isolate और इसमे एक आता है Salon this is Streptomyces या Streptomyces Albus this is Streptomyces Albus का first isolate so यह था आपका nomenclature के बारे में और इस vector के अंदर जितने भी restriction endocrinucleases present है तो उनका नाम का full form क्या-क्या होता है then we have enzymes कुछ बच गए थे हमारे पास ligase enzyme है तो देखिए जब भी blunt end या और जो complementary ends होते हैं उनके बीच में भी phosphate bonding हमेशा देनी पड़ती है तो यह phosphate bending यह कौन देता है यह ligase enzyme देता है दो अलग-लग DNA को जोडने का काम करेगा और phosphate iaster bond बनाता है दो nucleotides एक इदर DNA के और दूसरे DNA के बीच में सबसे दादा यूज किया जाने वाला जो DNA ligase होता है T4 DNA ligase और इसको किस ने ढूंडा था यह हर गोबिंद खुराना जी ने ढूंडा था ठीक है यहाँ पर एक चीज़ सबसे पहले यह सुन लो DNA की एक property होती है DNA जो है वापस से self-ligate करने की बहुत जल्दी कोशिश करता है यानि re-natured होने की कोशिश करता है तो वापस जैसे ही वो सब stress conditions हट जाती है चली जाती है तो वापस re-ligate हो जाता है उस चीज़ से prevent करने के लिए alkaline phosphate होता है prevent self-ligation काम क्या इसका 5 prime से phosphate bonding को remove करना 5 prime से phosphate bonding को remove करना जिसकी वज़य से self-ligation है वो prevent हो सकती है clear with this now we have the cloning vectors जो आपके पास particular है इसी वीडियो के लिए DNA molecules cloning vectors होते क्या है सबसे पहले तो यह होते है vicles vicles क्या molecular vicles बने किस्ते होते हैं यह DNA से बने होते हैं circular DNA जैसा example में आप यहां देख पा रहे हैं these are circular DNA and they can carry now they are particular यह carry कर सकते हैं किसे gene of interest को कहां पर host organism के अंदर यानि जिस भी bacteria को हम change करने की कोशिश कर रहे हैं यह उस bacteria के अंदर transfer हो सकते हैं यह साथ में अपने gene of interest यानि जिस gene का product हम बनाना चाते हैं उसे भी अपने साथ ले कर जा सकते हैं इसके अलावा यह उस gene को express करवा सकते हैं उस protein को form करवा सकते हैं अपने अपने आपको replicate कर सकते हैं तो यह properties हैं molecular vehicle की यह editor कर सकता है phenotype of host organism by its expression then we have molecular vehicle having specific sequence of all of the functions यानि सब चीजें इसके पास present होंगी अब देखिए एक चीज इसके पास होती है restriction enzyme की site और एक नहीं बहुत सारी क्यूं होती है उसका कारण अभी मैं बता दूँ आपको इसके पास होता है origin of replication यानि जिसकी वज़े से यह अपने आपको replicate करेगा अपनी copy number increase करेगा फिर होती है ROP site ROP क्या है replication machinery यानि वो सारे के सारे enzymes जो जरूरी है इसको अपनी replication के लिए जैसे DNA polymerase है एक सब चीजें है वो सब चीजें ROP बनाती है ठीक है इसके अलावा इसके पास है एक ampicillin resistant gene और एक tetracycline resistant gene जिसका मतलब यह है कि जब भी यह vector किसी भी host के अंदर present होगा तो वो host को ampicillin antibiotic से और tetracycline antibiotic से resistance provide कर सकता है resistance provide कर सकता है यह जैसे अंदर चला जाएगा तो ampicillin जो बैक्तिरिया है वो ampicillin बनाना शुरू कर देगा यह कुछ ऐसे proteins बनाता है कुछ ऐसे enzymes बनाता है जिसकी वज़ए से बैक्तिरिया जो है वो secure रह सकता है prevent रह सकता है अगर उसके उपर action हो antibiotics का और उसमें particular है ampicillin and tetracycline अभी आपने बीच में बात करी थी copy number की तो यह जो PBR322 है जिसके बारे में अब यह आप screen पे अपने देख पा रहे है यह इसका copy number जो है 15 to 20 होता है यानि यह 15 से 20 बार replication कर सकता है host के अंदर जाने के बाद में अब अगर उस time पे हमारी gene भी इसके अंदर present है ठीक है हमारी gene भी अगर इसके अंदर present है तो वो भी क्या replicate कर जाएगी और more number of gene is equal to more product ठीक है तो हमें क्या चाहिए होता है normally हमें चाहिए होता है जादा copy number but अगर बहुत जादा copy number हो जाएगा तो उसकी वज़े से जो bacteria है उसके complete machinery पे stress पड़ेगा और उस stress की वज़े से उसको negative effect भी हो सकता है जैसे उसका cell division की process जो है वो थोड़ा सा जादा time लेना शुरू करतेगी cell division रुख जाएगी खुद का जो chromosomal DNA है वो chromosomal DNA क्या है replicate नहीं हो पाएगा क्योंकि सारा का सारा जो machinery है सारी की सारी जो ATP है वो इसकी replication के लिए खर्च हो जाएंगे ठीक है but normal copy number जो हमारे पास है इस PBR322 के decent से माने जाते हैं normally ये low copy number में आता है but still copy number जो है 500 to 700 भी हो सकते हैं copy number की exact definition क्या है the number of plasmid the number of replications that a plasmid can undergo the cycles of replication that a plasmid can undergo in one organism in one cell ऐसा नहीं कि एक cell के अंदर हमने एक plasmid डाल दिया वो दो cell में convert होगी तो दो plasmid अलग लग चले जाएंगे नहीं ऐसा नहीं एक ही time पे एक ही cell के अंदर कितने जादा plasmid copy हो सकते हैं उसे कहते हैं copy number ठीक है एक ही generation की मैं बात कर रहा हूँ ऐसा नहीं generation चेंज रहीं और ही single generation हमने ecoli में अभी डाला था एक single cell है अभी उसकी cell division नहीं हुई है तो उस time यह plasmid कितनी बार replicate कर सकता है other than apart from the actual genomic chromosome actual genomic DNA उससे अलग कितनी बार replicate कर सकता है उसे क्या कहते हैं copy number कहते हैं ठीक है अब यह क्या क्या इसके functions होने चाहिए replication यानि replicate कर पाए expression यानि यह stable हो it must be stable और जो भी हमने genus के अंदर डाली है उसकी यह expression दे सके then we have selection markers ठीक है selection marker यानि हमें देखो अब यह तो पता नहीं चल सकता न कि जैसे मैंने recombinant DNA बना लिया मैंने इसके अंदर हमारी gene डाल दी डालने के बाद क्या होगा है यह नहीं जानते कि bacteria के अंदर यह चला गया या नहीं एक चीज़ दूसरा हम यह भी नहीं इंट्रस्ट successfully ligate हुई है या नहीं दो questions हो गए अब एक पहला question क्या था कि इस vector के अंदर हमारी gene of interest successfully incorporate हो चुकी है insert हो चुकी है या नहीं एक question मात दूसरा question मात इसमें क्या है जो यह vector है जिसके अंदर हमने हमारी gene ligate करवाई थी और जिसको हम host के अंदर डालने की कोशिश कर रहे थे host ने उसे accept किया है receive किया है या नहीं तो यही चीज़ जो है selection markers में आती है और selection marker हमें इस बात का proof देते हैं कि जो यह vector है यह bacteria के अंदर जा चुका है और इसके अंदर हमारी gene भी प्रेजेंट है ठीक है तो देख लेते हैं PBR 322 की details 1977 में Bolliver and Rotrigos ने इसे ढूंडा था Plasmid के बारे में अगर हम बात करें तो Plasmid जो है वो कब डूंडे गए थे किसने ढूंडे थे याद करो history और जिसके लिए आप पिछली वीडियो को चेक कर सकते हैं history में यह present था सबसे पहले जो Plasmid है वो restriction endonucleases से भी पहले ढूंडे गए थे hands and ladder work ने ढूंडे थे hands and ladder work थोड़ा सा Plasmid के बारे में मैंने आपको उतब बताया था अभी बता देता हूं Plasmid जो है वो stress की condition में circular DNA होता है other than the genomic यानि main जो bacteria का chromosome है उससे अलग होता है और stress की condition में activate होता है जो भी उसके पास gene present उनको form करता है अब देख लीजिए PBR 322 के पास क्या-क्या चीज़े हैं ampicillin resistant gene है tetracyclication gene है origin of replication है और replication machinery है plus में आप लोगों के लिए important 8 अलग-अलग restriction nucleuses की site है अब इसकी help से जब भी हम gene of interest transfer करते हैं और फिर किसके अंदर वो transfer हुई है उन bacteria को अलग से select करते हैं उन्हें बोलते क्या है recombinant यानि ऐसे host जिनके अंदर ये जा चुका है establish हो चुका है stable हो चुका है और हमारा product भी produce कर रहा है उन सारे bacteria को क्या बोलेगे recombinant bacteria इस technique को बोलते हैं antibiotic resistance based screening screening का मतलब selection वही मैंने आपको जब भी पीछे बताया था ये selection ठीक है इसे दूसरा नाम क्या दिया गया है screening और ये काम किस तरह से करता है अभी देख लेते हैं working of a vector सबसे पहले suppose ये PBR 322 था हमारे पास इसको हमने काटके linear कर लिया ठीक है कौन सा मैं use कर रहा हूं हम use कर रहे हैं BAM H1 ठीक है जी हमने use किया BAM H1 BAM H1 क्या करता है किसी particular site पे इस तरह की sticky ends को क्या करेगा reduce कर देगा ठीक है अब ये vector जो था ना ये पहले जो circular था हमने इसको क्या कर लिया linear कर लिया पहली चीज ये तो जरूरी है और linear कोन करेगा जो भी 8 restriction endonucleases की side present है उसमें से हम कोई भी एक use कर सकते हैं पहली चीज दूसरा अब यहां पर जरूरी चीज ये आती है जरूरी चीज क्या आती है अभी बता रहा हूं वो आती है जो gene of interest है मैंने बता है gene of interest के दोनों side पे यानि terminator के पहले sorry terminator के बाद में और promotor से पहले flanking regions present होते हैं वहां पर हमारे जो भी ये restriction endonucleases हैं इनकी side present होती है अलग-लग gene पे अलग-लग होती है ठीक है suppose हमने एक ऐसी gene को choose किया है जिसके पास bam h1 की side है और हमने जो वेक्टर है इसको भी bam h1 से कटवाया है तो यहां पर condition क्या होगी जो gene हमारे पास आयेगी जिसके पास ऐसे complementary ends present होंगे तो पिछली वीडियो concept याद करो complementary जो base pair है complementary जो sticky ends बनते हैं यह आराम से align हो जाते हैं और इनको ligation में कोई problem नहीं आती but अगर मैं vector को कटवा देता हूँ eco r1 से और gene of interest को कटवा देता हूँ bear h1 से तो उससे क्या होगा उससे होगा यह कि eco r1 की recognition sequence अलग है ठीक है वो भी sticky end produce कर रहा है bear match 1 की recognition sequence अलग है ठीक है वो भी क्या produce कर रहा है it is again producing sticky ends दोनो sticky end produce कर रहे है but recognition sequence अलग है तो यह जो sticky end बढ़ेंगे आपस में complementary नहीं होंगे यहां से question arise होता है that why we use same restriction endonuclease for cutting down the vector and for extraction and isolation or cutting down of gene of interest हम क्यों use करते हैं इसलिए use करते हैं कि जो भी sticky end बने वो एक दूसरे के complementary हो clear है okay then उसके बाद ligation करवा देते हैं हम transfer host के अंदर फिर उसके बाद screening process आती है और फिर selection of recombinant आता है यहीं किस-किस ने uptake कर लिया तो वो process कैसे होगा हमने किसको वेक्टर को किस से कटवाया है हमने वेक्टर को कटवाया है बैम h1 से बैम h1 की side कहां present है बैम h1 की side present है यहां पर अब यह बैम h1 जब भी इस वेक्टर को काटेगा और सीधा कर देगा यहीं linear कर देगा तो आपको नहीं लगता कि condition कुछ इस तरह की हो जाएंगी चलिए ठीक है ना यह वेक्टर को कर दिया इसने linear और वेक्टर जैसे ही linear हुआ बैम h1 की side जो present थी वो tetracycline gene के ऊपर present थी तो tetracycline की gene बीच में से नहीं कट जाएगी कट गी ना tetracycline की gene बीच में से कट गई आदी इधर चली गई आदे इधर जाओ आदे इधर जाओ बाकी मेरे पीछे आओ तो क्या करेंगे पीछे आके gene जो है वो कट चुकी है और एक बात बताऊं जब भी gene को हम काट देते हैं एक भी nucleotide change कर देते हैं उसकी वज़े से क्या होता है gene जो है वो silent हो जाती है inactive this will make the gene inactive ये gene को क्या कर देगा inactive कर देगा अब हमने क्या किया अब हमने लिया हमारा gene of interest ये रहा gene of interest ठीक है gene of interest अब हमने DNA ligase की मदद से इसको gene of interest को बीच में डाल दिया किदर vector के अंदर gene of interest को जैसे ही हम vector के अंदर डालेंगे तो क्या जो tetracycline की gene थी जो पहले कट कई थी वो re-like it हो जाएगी नहीं हो सकती ना आधी gene अभी भी इधर present है और आधी gene अभी भी इधर present है clear होगी ये चीज़ tetracycline की gene because of insertion of gene of interest in between it वो silent हो जाती है ठीक है gene of interest की insertion की वज़े से tetracycline की gene जो है वो silent हो जाती है and the process is known as insertional inactivation the process is known as insertional inactivation देख रहो यहां पे अब इसके बात इसके पास और क्या-क्या चीज़ present थे अभी हम बात कर लेते सिरुप और सिरुप genes की तो यहां पर present थी इसके पास ampicillin resistance gene यह tet की gene जो है वो कट चुकी है और यह है हमारा gene of interest इधर ORI present थी इधर ROP present थी और यह है PBR322 की इसके भी हम बात कर रहा था कटवाया किस्से सामने इसे BAM H1 से clear है इतनी चीज़ समझ में आ गई अब अगर condition देखो यहां पे कुछ इस तरह की हो जाती है कि अगर इस vector को मैं डाल देता हूं bacteria के अंतर ठीक है यह एक cell और इस cell के अंदर इस vector को मैंने डाल दिया अब तब काम क्या हो रहा था tetracycline resistance provide कर रहा था क्या इस condition में tetracycline resistance provide कर सकता है after its insertional inactivation क्या यह provide कर सकता है resistance bacteria को antibiotic से किस से tetracycline से नहीं कर सकता ठीक है तो इसी basis पे हम देखेंगे यह कि क्या यह जो tetracycline है इसने resistance provide की है या नहीं ampicillin resistance provide कर सकता है या नहीं यह खुद से सवाल पूछो ज़रा यह इसकी gene जो है वो activated है इसकी gene कटी नहीं है तो ampicillin resistance provide हो जाएगी tetracycline से नहीं होगी कुछ कुछ clear हो रही है यह चीज़े तो देखो इसका फटाफट से screenshot ले लो तुम्हारे पास यह फाइदा रहेगा इसके बाद हम दुबारा से शुरू कर रहे हैं पूरे process को ठीक है ठीक है अब हमारे पास तीन condition हो सकती है पहली condition क्या vector is not transferred vector जो है वो ट्रांसफर नहीं हुआ ठीक है अब अगर vector ट्रांसफर नहीं हुआ तो ampicillin से resistance मिल सकती है क्या नहीं मिल सकती tetracycline से resistance मिल सकती है क्या वो भी नहीं मिल सकती क्यूं क्यूंकि bacteria के पास यह plasmid प्रेजेंट नहीं है और नॉर्मल कंडिशन बे भी वो bacteria plasmid से नहीं देशन नहीं होते यह वेक्टर उसे प्रवाइड कर सकता था यह plasmid उसे प्रवाइड कर सकता था पड़ प्लास्मिट जो है वो ट्रांसफर ही नहीं हुआ दूसरी कंडिशन आती है अमारे पास ट्रांसफर्ड ट्रांसफर हो चुका है अब अगर ट्रांसफर हो चुका है तो यहां फिर से दो कंडिशन आएंगी पहली रीकंबाइंड है या दूसरा एंप्टी है कैसे वेक्टर ट्रांसफर्ड नहीं हुआ दोनों से हमें कुछ नहीं मिल रा वेक्टिरिया जो है वो मर जाता है हम साफ सिदह यह समझ लेंगे कि हमारा जो वेक्टर है वो अंदर ट्रांसफर है नहीं हुआ दूसरा वेक्टर ट्रांसफर हो चुका है तो इसका पता भी हमें दो अलगलग कंडिशन से लगाना पड़ेगा एक क्या वेक्टर के अंदर हमारी जीन ओफ इंट्रस नहीं कर सकता ठीक है जब भी हम एक अगार की प्लेट बनाते हैं इसके अंदर न्यूट्रेंट मीडियम डालते हैं जिसके अंदर हम अगर टेट्रा साइक्लिन डालेंगे एंटिबायाटिक तो यहां पर ग्रोथ नहीं देखने को मिलेगे सेम उसी बैक्टिरिया को अगर हम एंपी सिलिन पे ग्रोथ करवाते हैं तो हमें ग्रोथ देखने को मिलती है क्योंकि क्या कंडिशन थी यहां पर जीन ओफ इंट्रस्ट है टेट्रा साइक्लिन की जीन कट चुकी है बट एंपी सिलिन की जीन अभी भी एक्टिवेटिड है वो इसको एंपी सिलिन से रिजिस्टेंस प्रोवाइडर कर देगी बट टेट्रा साइक्लिन नहीं कर पाएगा क्योंकि उसकी जीन के बीच में हमने हमारी जीन ओफ इंट्रस्ट डालती थी एंपी की क्या कंडिशन रहेगी एंपी में जीन लाइगेशन नहीं हुए यह टेट्रा साइक्लिन की जीन भी बहुत सही है काम कर रही है एक्टिवेटिड है एंपी सिलिन की भी एक्टिवेटिड है तो यह टेट्रा साइक्लिन से भी रिजिस्टेंस प्रोवाइड कर तो यह condition जहां आपने देखी थी, recombined tetracycline resistance प्रवाइड नहीं हो रहे ही, इसे क्या बोलते है, insertional inactivation, and this is a very much important phenomena for your studies, अब यह देखलो, इसका भी एक फटक्ट से screenshot लेलो, तुमारे पास और फाइदा रहेगा, क्या, समझ में आ गई यह चीज, then we have antibiotic resistance gene, इससे सारे काम हो रहे ह है, और अगला क्या होगा, इसके अलावा कौन-कोन से vector होते हैं, तो बैक्टिरियो फाज, या नि जो वाइरस बैक्टिरिया पर feed करते हैं, बैक्टिरिया आपको infect करते हैं, उसमें lambda फाज आता है, और M13 होता है, M13 जो है filamentus है, ठीक है, यह filamentus फाज बैक्टिरिया होता है, तब फाज वाइरस, then we have lambda फाज के पास क्या condition है, lambda फाज के पास होते हैं इस तरीके का DNA, और जिसके पास दोनों तरफ hanging ends present होते हैं इस तरीके से, बिल्कु स्टार्टिंग में, एंजो नूकलेज में मैंने यह diagram आप लोगों को दिखाया था, ठीक है, अब यह जो hanging ends present है, ना कोसाइट की कॉंप्लिमेंटारिटी जादा होती है, तो उसको हम प्लाजमीड के साथ जोड़ देते हैं, फिर आता है, बैक्टिरियल आर्टिफिशल वेक्टर यह 300 किलो बेस पेर से लेके, और 500 किलो बेस पेर तक के DNA को, फोरन जीन को, जीन ओफिंटरस को ट्रांसफर करव है, इसके बाद अनिमल्स प्लांट्स, एग्रो बेक्टिरियम ट्यूमी फेशिंस और रेट्रो वायरसिस इनके बारे में हम एक डेडिकेटिट वीडियो में डिस्क्स करेंगे, हो सकता है, वो अगली वीडियो में ही हो, तेंक्यू सो मच अरिवन, इस इस में वीजय, और य रॉँ करता है, भी हो यदिए है, यूँ थाता है, नहीं थाता है, एक सर में ही फ्यान बट्यूमाट द्यूमि एलूमि ठाचेंपे जूमाट जोपंग, तेंक्योंझति को एस्वाय थाकम टि